English बोलते वक्त आप अटक क्यों जाते हैं? क्योंकि कई बार आप बोलना तो चाते हैं, लेकिन सही वर्ड आपके दिमाग में आता नहीं है. जैसे मान लिजिए, हम सब जानते हैं कि खाना को कहते हैं eat, लेगन क्या आप जानते हैं खिलाना को क्या कहते हैं, किसी को खिलाना, खाना परोसने को क्या कहते हैं, चबाने को क्या कहते हैं, चबाना एक अलग चीज है, और उस खाने को निगलना एक अलग चीज है, किसी को लल को निचोडते हैं मरोड़ना आप किसी का हात मरोड़ देते हैं जैसे आपको कहना है भाई ने मेरा हात मरोड़ दिया तो मरोड़ने को क्या कहेंगे पीसना, अद्रक पीस रहो, कुचलना, एक कार ने विल्ली को कुचल दिया, इसे क्या कहेंगे उडेलना, जैसे इसे इसमें उडेल दो, बिखेरना, चावल के दाने बिखेर दिये मैंने चलकना या चलकाना पानी चलक गया मुझसे गीला करना जैसे हम सब जानते हैं कि गीला मतलब होता है wet अगर मुझे कहना है ये shirt गीली है तो मैं simply कह सकता हूँ this shirt is wet लेकिन अगर मेरे हाथ में एक कपड़ा है और मैं उस पर पानी डाल के उसे गीला कर रहा हूँ या कोई व्यक जैसे अगर मुझे कहना है ये shirt सूखी है this shirt is dry लेकिन अगर मान लीजिए कि मैं किसी कपड़े को सुखा रहा हूँ ड्रायर का यूज कर रहा हूँ और सुखा रहा हूँ तो मैं सुखा रहा हूँ I am क्या ये पता होना चाहिए पकड़ना एक अलग चीज है आप किसी चीज क चुभाना जैसे चेर को मत घसीतो घसीतने को क्या कहते है चिपकाना इसे वहाँ चिपका दो दिवार पर चिपका दो चिपकाने को क्या कहते है चुभाना जैसे मान लीजिए चुभाना को मैंने आप से कहा कि इसे कहते है प्रिक प्रिक मतलब चुबना या चुभाना तो कम कम से कम जब आपको यह पता होगा कि चुबना यह चुबाना को क्या कहते हैं और आपको कहना है भाई ने मुझे सुई चुबा दी भाई ने मुझे सुई चुबा दी तो कम से कम आप ऐसा तो बोल सकते हैं भाई चुबा दी चुबाने को प्रिक कहते हैं भाई प्रिक मुझे मी, सुई, सुई को क्या कहते हैं, नीडल, भाई, प्रिट, मी, नीडल, कम से कम ये बोलने लायक तो आप बनेंगे, अगर आपको सही वर्ड का पता है तो, आज की इस वीडियो में मैंने इस तरह की 216 वर्ब्स आपके लिए हैं और ये 216 वर्ब्स जो मैं आभी आपको बताऊंगा, मैंने पहले आपको Hindi बताया उसके बाद मैं बताऊंगा आपको उसकी English क्या बोलते हैं फिर किस तरह से उसे प्रनाउंस किया जाता है क्योंकि ये भी important है गलती नहीं होनी चाहिए उसके बाद उसकी तीन forms जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे क्या आपको पता लगेगा कि जब कोई sentence present में होता है past में होता है future में होता है तो verb की कौन सी form किस हिसाब से sentence में लगती है अच्छा जैसे ये sentence है भाई ने मुझे switch हुआ दी इसी तरह से मैं हर example एक example हर word का दूँगा हिंदी में SMS में उन students के लिए जो हिंदी नहीं समझते उसके बाद उसका English बताऊंगा और फिर उसकी pronunciation भी बताऊंगा भाई प्रिग्ड मी विद अ नीडल ताकि आप गलती न करें और इसे अ को ए न कह दें आप ये न कह दें विद ए नीडल आप कहें अच्छा जैसे sentence मैंने आपको बताया भले आपके नहीं समझ में आया आपने का यह यह क्या लिखा है भाई प्रिग्ड मी भाई ने मुझे चुभा दी विद अ नीडल नीडल के साथ विद अ नीडल ये मेरी समझ में नहीं आ रहा हूँ कोई बात नहीं देखिए पहले आप जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि सुई चुभा दी ये past and definite tense है past में है इसलिए second form का use होगा फिर prepositions में आपको ये पता लगेगा कि कुछ ऐसी verbs होती हैं कुछ ऐसी क्रियाएं होती हैं जिनके बाद एक particular prepositions हमेशा आता है sentence में ये आपको पता लगेगा अच्छा इससे आपको एक idea भी मिलेगा देखिए जैसे मान लीजिए भाई ने क्या चुभा दी अभी तो मैंने का सुई चुभा दी मान लीजिए मैं कहता पिन चुभा दिया पिन चुभा दी या फिर काटा चुभा दिया थौन या फिर जैसे मान लीजिए भाई ने वो जिससे आप मैगी खाते हैं फोक जिससे आप काटे वाला चमबच कहते हैं फोक चुभा दिया तो कुछ भी आप add कर सकते हैं तो at least आपको एक idea हो गया कि चुभना है या चुभाना को क्या कहते हैं प्रिक तो एक तो ये 216 verbs और इसके अलावा एक opportunity और है आपके लिए क्या है वो opportunity मेरी English Speaking Course की kit जिसमें मेरी सभी 6 books हैं बहुत से students ये कहते हैं कि sir free of cost हमें अपनी kit दे दीजिए अपनी books दे दीजिए और financial condition कई students के अच्छी नहीं है तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो 6 books हैं इनकी printing cost मुझे करीब 500 रुपीज आती है उसके बाद courier मिला के करीब 700 रुपीज ठीक है 200 रुपीज courier लेकिन उसके बावजूद आज मैंने डिसाइड किया है कि 500 students को पहले 500 students को ये kit मैं free of cost देना चाहता हूँ लेकिन उसके लिए आपको करना क्या होगा करना ये होगा क्योंकि मेनद भी करनी पड़ेगी तभी आपको चीज फ्री मिलेगी करना ये होगा कि ये जो 216 words है बिलकुल इसी sequence में पहले हिंदी में फिर English फिर उसकी तीन वर्ब की forms उसके बाद हिंदी में sentence और उसके बाद जो भी sentence मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में English में उस sentence को इस पूरे को आपको लिखना है अपनी notebook में नमबर वन फिर next word नमबर टू अच्छा उसमें आपको pronunciation लिखने की कोई बात नहीं ज़रूरत नहीं है आप ये भी मत लिखिए आप ये भी मत लिखिए आप ये भी मत लिखिए लेकिन आप word लिखिए उसका English तीन forms sentence हिंदी में और English में उसके बाद ये जो आपकी notebook है करीब 15 to 20 pages तो आपके भर जाएंगे क्योंकि 216 काफी होती है इन pages को जैसे मान लिजिए 15 pages या 20 pages आपके भर गए है अब आप इनकी खिचिए photo अपने mobile पे photo कीजिए और उसके बाद whatsapp करिए एक number है whatsapp का 8791-370-541 इस number पे जितने भी pages आपने click किए अपने homework के page 1, 2, 3, 4 इसी sequence में आप इस number पे भेज दीजिएगा ठीक है मैंने recently ये whatsapp number लिया है और इस पे अपनी team के एक employee को इसी काम पे बिठा दिया है ताकि पहले 500 students के जब homework आ जाएं वो देख ले उसके बाद 1, 2, 3, 4, 5, 6 करके वो उन numbers को save कर ले इस महिने की 30 तारीक को 30th of April को मैं नाम announce करूँगा YouTube community में आप जानते ने YouTube का community tab वहाँ पर मैं नाम announce करूँगा और इन students को call किया जाएगा मेरी team की तरफ से और उनसे address लेके, pin code लेके, नाम लेके उनको ये kit free of cost भेजी जाएगी तो आईए शुरुबात करते हैं इस वीडियो की ध्यान से वीडियो को देखिए और अगर आप इस kit को free of cost पाना चाहते हैं तो पहले 500 में आप आएँ इसके लिए आप तुरंत notebook पे एक-एक word को note करना शुरू करिए तो आईए शुरुबात करते हैं खाना, खाना को हम कहते हैं eat, e, a, t तीन forms होती है eat, ate, eaten junk food मत खाओ don't eat junk food don't eat junk food यहाँ पर मैंने खाना के लिए eat कहा है और हमेशा धान रखिए जब भी खाने की बात हो या पीने की बात हो ऐसे में eat या drink की जगह पर आप have कह सकते हैं don't have junk food तो यह आपकी चोईस है आप चाहे तो कहिए don't eat junk food या फिर कहिए don't have junk food इसी तरह से पीना पीना को हम कहते हैं drink d-r-i-n-k drink जिसकी तीन forms हैं drink drank, drunk हम खारा पानी नहीं पी सकते we can't drink saline water saline का मतलब होता है खारा British English में इसे कहा जाता है saline और American English में इसे कहा जाता है saline और दूसरी बात जैसे मैंने आपको पिछले word में बताया कि खाना या पीना के लिए eat या drink की जगह पे आप have कह सकते हैं तो इस sentence को भी आप कह सकते हैं we can't have saline water next word खिलाना जैसे आप अपने बच्चे को कुछ खिला रहे हैं या फिर अपने डॉगी के मुँँ में कुछ डाल रहे हैं उसे खिला रहे हैं इसे English में कहा जाता है feed और इसकी तीन फ़र्मस होती है feed, fed, fed अपने बच्चों को junk food मत खिलाओ don't feed junk food to your children परोसना serve s-e-r-v-e इसकी तीन फ़र्मस हैं serve, served, served खाना लगा दो खाना लगा दो यानि कि serve कर दो serve the food चबाना, चबाना को कहते हैं chew, chew या chew दोनों तरीके से बोला जाता है इसकी तीन फ़र्मस हैं chew, chewed, chewed खाने को अच्छे से चबा कर खाओ chew the food well निगलना, swallow s-w-a-l-o-o-w swallow three forms क्या हैं swallow, swallowed, swallowed वो दवाई एक बार में निगल गया he swallowed the medicine in one go तेल में भूनना, fry f-r-y three forms, fry, fried, fried प्याज को अच्छे से भून लो fry the onion well आग में भूनना, या गर्मी में भूनना जैसे आप तंदूर में भून लेते हैं चिखन को भून लिया जाता है तो उसे roasted कहते हैं तो आग में या गर्मी में भूनने को roast करना कहते हैं roast आर ओ ऐएस टी रोस्ट इसकी तीन फॉर्म्स होती है रोस्ट, रोस्टेड, रोस्टेड भूना हुआ चिकन स्वादिष्ट होता है रोस्टेड चिकन इस डिलीशिस सेकना, सेकना को बेक करना कहते हैं B-A-K-E बेक थ्री फॉर्म्स बेक, बेक्ट, बेक्ट रोटी को हलका सा और सेख दो बेक दचपाती अलिटल मोर बेक दचपाती अलिटल मोर पकाना कुक सी डबल ओ के कुक इसकी तीन फॉर्म से हैं कुक, कुग्ट, कुग्ट मैं आज खाना बना रहा हूं I am cooking the food today I am cooking the food today लल्चाना या लुभाना Allure A double L U R E Allure Three forms Allure, Allured, Allured Ice cream बच्चे को लुभा रही है यनि कि बच्चे को लल्चा रही है Ice cream is alluring the kid Ice cream is alluring the kid फूंक मारना Blow B L O W Blow तीन forms है Blow Blue Blown Blow Blue Blown फूंक मारकर आग बुझा दो फूंक मारकर आग बुझा दो आग बुझा दो यनि कि Extinguish the fire क्या करके बुझा दो फूंक मारकर By blowing it अभी आपको sentence बनाने ना आते हूं तो कोई बात ने मेरा मकसद है कि उन words को आपके सामने लाना जो आपकी day-to-day conversations में जरूरी है चिपकाना Stick S-T-I-C-K आप कुछ भी चिपका सकते हैं दिवार पर चिपका देना कहीं पर कुछ चिपका देना उसके लिए stick word का use कर सकते हैं इसकी तीन forms होती है Stick Stuck Stuck इस paper को दिवार पर चिपका दो Stick this paper on the wall Stick this paper on the wall घिसना या रगरना Rub R-U-B Rub Rub कपड़ों को ज्यादा ब्रश से मत रगड़ो Don't rub the clothes too much with the brush घसीटना Drag D-R-A-G Drag तीन forms हैं Drag, dragged, dragged Table को मत घसीटो Don't drag the table Don't drag the table Gिरना Fall F-A-L-L Fall तीन forms है Fall, fell, fallen चाकू फर्ष पर गिर गया चाकू फर्ष पर गिर गया The knife fell on the floor Gिराना अब देखें पहले था गिरना अब है गिराना आप गिरा देते हैं किसी चीज को यानि कि आप ड्रॉप कर देते हैं D-R-O-P Drop इसकी तीन forms है Drop, dropped, dropped उसने चाकू फर्ष पर गिरा दिया He dropped the knife on the floor डुबोना डुबोना को कहते हैं Dip D-I-P Dip तीन forms Dip, dipped, dipped पानी में अपनी उंगली मत डुबो पानी में अपनी उंगली मत डुबाओ Don't dip your finger in the water डुब की लगाना D-I-V-E Dive तीन forms Dive, dove, dived हम नदी में रोज डुब की लगाते हैं We dive in the river every day डूबना Drown D-R-O-W-N Drown तीन forms Drown, drowned, drowned वो नदी में डूब गया वो नदी में डूब गया He drowned in the river He drowned in the river He drowned in the river खोदना Dig D-I-G Dig तीन forms Dig, dug, dug डग यहाँ पर एक गढधा खोदो Dig a pit here अब आपको पता लगा कि खोदने के लिए Dig कहते हैं और गढ़े के लिए Pit कहते हैं तो किसी भी sentence से कुछ भी सीखने को आपको मिल सकता है Next जाकना Peep P-E-E-P Peep Three forms Peep, peeped, peeped वो पढ़ते समय इधर उधर जाकता रहता है वो पढ़ते समय इधर उधर जाकता रहता है He keeps peeping here and there while reading रेंगना Creep C-R-E-E-P Creep Three forms Creep, crept, crept साप रेंगता है Snake, creeps Snake, creeps उधर देना Lend L-E-N-D Lend Lend की three forms Lend, Lend, Lend मैंने कमल को 5,000 रुपे उधर दिये है I have lent 5,000 रुपीज to कमल Uधर लेना Borrow B-O-R-R-O-W Borrow Three forms Borrow, Borrowed, Borrowed Kamal ने मुझसे 5,000 रुपे उधर लिये है Kamal has borrowed 5,000 रुपीज from me परखना Assess A-S-S-E-S Assess Three forms Assess Assess Assessed Assessed मैं तुम्हें एक महिने से परख रहा था I was assessing you for a month बात करना Speak या Talk Speak की spelling होती है S-P-E-A-K और Talk की spelling होती है T-A-L-K Speak की तीन forms होती है Speak, Spoke, Spoken Talk की तीन forms Talk, Talked, Talked एक बार उससे बात कर लेना Speak with him once या फिर Talk to him once हमेशा जान रखिए जब भी आप Speak का use करेंगे उसके साथ में with लगाएंगे और जब भी Talk का use करेंगे उसके साथ में to लगाएंगे जगना या जगाना Wake up तीन forms Wake up, Woke up, Woken up मैं पांच बजे जागा यनि मैं खुद जागा तो जगना हुआ I woke up at 5 o'clock I woke up at 5 o'clock अपने भाई को जगा दो यहाँ पर मैं खुद जागने की बात नहीं कर रहा हूं बलकि जगाने की बात कर रहा हूं अपने भाई को जगा दो Wake up your brother Wake up की जगा पे हम get up का भी यूज़ करते हैं जब हम जगते हैं तो हम get up का भी यूज़ करते हैं जैसे मैं 5 बज़े जागा I got up at 5 o'clock ऐसा भी हम कहते हैं Next, बनना बनना को कहते हैं become B-E-C-O-M-E become 3 forms become, became, become मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूं मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूं I want to become a doctor I want to become a doctor बनाना, make M-A-K-E make इससे पहले था बनना और यह क्या है बनाना make, made, made यह किस ने बनाया who made it who made it काटना, आप cut कह सकते हैं आप chop भी कह सकते हैं cut, C-U-T chop, C-H-O-P cut की तीनो forms होती है cut, cut, cut और chopped की तीन forms होती है chop, chopped, chopped mommy प्यास काट रही है mom is chopping onions mom is chopping onions यहाँ पर आप chopping की जगह पे cutting भी कह सकते है दात से काटना देखे पहले था काटना चाकू से काट रहे हैं यहाँ पर है दात से काटना bite, B-I-T-E bite, इसकी तीन forms है bite, bit, bitten बिल्ली ने मुझे अपने दातों से काट दिया the cat bit me with its teeth the cat bit me with its teeth next सूजना s-w-e-l-l swell, सूजना सूजना मतलब जैसे घाव से सूज जाता है आपका पैर सूज गया आपके हाथ सूज गया उसके लिए बोलते हैं swell, swelled, swollen swell, swelled and pulled, swollen कीडे के काटने से सूज जाता है कीडे के काटने سे मतलब सूज़ चाहित the body swells due to insect bite insect मतलब तो कीड़ा and bite मतलब काटना इस आप देखिये मैंने हेहाँ पर bite क्यों कहा क्यों कि bite मतलब दात से काना next Next, मोडणा या मुडणा, bend, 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 bend की तीन फ़र्म से bend, bent, bent, उसने आसानी से लोहे की रोड को मोड़ दिया, उसने आसानी से लोहे की रोड को मोड़ दिया, he bent the iron rod easily, जुकना, bow, उसे बाहर निकलने के लिए थोड़ा जुकना पड़ेगा, उसे बाहर निकलने के लिए थोड़ा जुकना पड़ेगा, he will have to bow, उसे जुकना पड़ेगा a little, थोड़ा to get out, बाहर निकलने के लिए, he will have to bow a little to get out, धोका देना, cheat, c-h-e-a-t, cheat, three forms, cheat, cheated, cheated, तुम मुझे धोका दे रहे हो, you are cheating on me, हमेशा जान रखिए, यहाँ पर on का use जरूर किया जाता है, ऐसा नहीं कहेंगे, आप you are cheating me, cheating me नहीं, cheating on me, जैसे मान लिजे मैं कहूँ, उसने रवीना को धोखा दिया, he cheated on रवीना, गुम्राह करना, mislead, m-i-s-l-e-a-d, mislead, three forms, mislead, misled, misled, दुकानदार उसे गुम्राह कर रहा था, the shopkeeper was misleading him, the shopkeeper was misleading him, आना, कम, c-o-m-e, three forms, कम, केम, कम, वो छह बजे घर आता है, he comes home at six o'clock, जाना, गो, गो, वेंट, गॉन, तुम कहां जा रहे हो, where are you going, where are you going, ले जाना, take, t-a-k-e, take, three forms, take, took, taken, उसे अस्पतार ले जाओ, take him to hospital, take him to hospital, तो आपको जब भी कहना है, कि मुझे shopping mall ले जाओ, या मुझे hospital ले जाओ, मुझे school ले जाओ, मुझे वहाँ ले जाओ, तो हमेशा आप यूज़ करिए, take me to, take me to, और जो भी, जहाँ भी जाने की बात हो रही है, उसके बारे में बताओ, लेना, take, अच्छा, ले जाना के लिए भी take का यूज़, और लेना के लिए भी take का यूज़, तीन फॉर्म्स तो वही है, take, took, taken, अपने भाई से पैसे ले लो, यहाँ पर ले जाने की बात नहीं हो रही है, लेने की बात हो रही है, take money from your brother, देना, give, g-i-v-e, give, three forms, give, gave, given, मुझे 100 रुपे दे दो, give me 100 रुपीज, next word, घूमना या पैदल चलना, walk, w-a-l-k, walk, three forms, walk, walked, walked, मैं अक्सर घूमने जाता हूँ, I often go for a walk, I often go for a walk, दोडना, run, r-u-n, three forms, run, ran, run, वो रोजाना पांच किलोमेटर दोडता है, he runs five kilometers a day, he runs five kilometers a day, कहना, s-a-y, say, three forms, say, said, said, कुछ कहो, say something, say something, बताना, tell, t-e-l-l, tell, three forms, tell, told, told, मुझे राहूल के बारे में बताओ, tell me about राहूल, tell me about राहूल, पूछना, ask, a-s-k, ask, three forms, ask, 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 मैं तुम से कुछ पूछ रहा हूँ, I am asking you something, I am asking you something, लाना, bring, b-r-i-n-g, bring, three forms, bring, brought, brought, अलमारी से एक बैग लाओ, bring a bag from the cupboard, bring a bag from the cupboard, खरीदना, buy, या purchase, दोनों में से किसी का भी यूज़ कर सकते हैं, three forms होती हैं, buy की buy, bought, bought, और purchase की purchased, purchased, वो कुछ खरीद रहा है, he is buying something, he is buying something, यहाँ पर buying की जग़ पही मैं कह सकता हूँ, purchasing something, he is purchasing something, बेचना, sell, s-e-double-l, sell, three forms, sell, sold, sold, मुझे ये घर बेचना है, I want to sell this house, I want to sell this house, करना, do, d-o-do, three forms, do, did, done, तुम क्या कर रहे हो, what are you doing, what are you doing, काम करना, work, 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 worked, worked, वो अभी भी काम कर रहा है, वो अभी भी काम कर रहा है, he is still working, he is still working, बुलाना यब पुकारना, call, c-a-l-l, call, three forms, call, called, called, उसे तुरंत यहां बुलाओ, call him here, immediately, call him here, immediately, जानना, know, k-n-o-w, know, three forms, know, new, known, मैं आपको बहुत अच्छी तरह जानता हूं, I know you very well, I know you very well, देखना यद दिख जाना, c-s-e-e-c, three forms, see, saw, seen, वो एक आँख से नहीं देख सकता, he can't see from one eye, he can't see from one eye, किसी एक दिशा में देखना, look, l-o-o-k, आपने देखा, देखना यद दिख जाना में मैंने का see, आपकी आँखें हैं, इसलिए आपको कोई चीज दिख जाए, यह है see, लेकिन आप किसी चीज को intentionally देखें, किसी particular चीज को, तो वो है look, तीन forms होती है, look, looked, looked, तुम इसे क्यों देख रहे हो, यानि कि आप intentionally देख रहे होंगे न, किसी चीज पर ध्यान लगा के, why are you looking at this, why are you looking at this, दिखना, दिखना के लिए भी हम look का ही यूज करते हैं, थोड़ा सा different sense में, कैसे, तुम ठकेवे दिख रहे हो, तुम ठकेवे दिख रहे हो, you are looking tired, यहाँ पर हम seeing tired नहीं कहते, you are seeing tired, ऐसा हम नहीं कहते, हम looking tired कहते हैं, किसी चीज को ध्यान से, कुछ अवधी तक देखना, watch, डबलू, ए, टी, सी, एच, जैसे आप टीवी देखते हैं, तो ध्यान से देख रहे हैं, कुछ time तक देख रहे हैं, कुछ अवधी तक देख रहे हैं, duration तक देख रहे हैं, तीन forms होती है, watch, watched, watched, तुम टीवी क्यों देख रहे हो, why are you watching टीवी, अच्छे यहाँ पर यह मतलब नहीं है कि आप केवल टीवी को ही देखेंगे, आप किसी इंसान की एक्टिवीटी को भी देख सकते हैं, कोई वी एक्टिव फुटबॉल खेल रहा है, आप उसको देख रहे हैं, तो आप पूरी एक्टिवीटी को देख रहे हैं, तो आप watch कर रहे हैं, उस game को watch कर रहे हैं, निकलना या छोडना, leave, l-e-a-v-e, leave, three forms, leave, left, left, मैं office से निकल रहा हूँ, I am leaving the office, I am leaving the office, यहाँ पर office से के लिए, आप from the office, from का use कभी मत करियेगा, हमेशा कहिए, I am leaving the office, next, हिलना या हिलाना, आप खुद हिल रहे हूँ, चाहे हिला रहे हो किसी चीज़ को, ऐसे मैं कहिए move, m-o-v-e, move, three forms, move, moved, moved, मत हिलो, don't move, यहाँ पर खुद के हिलने की बात हो रही है, कि मत हिलो, तुम हिल रहे हो, मत हिलो, और जब मैं कहता हूँ, परदे को मत हिलाओ, यहाँ पर हिलने की नहीं, हिलाने की बात हो रही है, परदे को मत हिलाओ, don't move the curtains, don't move the curtains, लिखना, write, w-r-i-t-e, write, three forms, write, wrote, written, नितिन को लिखने का शौक है, नितिन is fond of writing, नितिन is fond of writing, पढ़ना, read, r-e-a-d, इसकी तीन forms होती है, read, red, red, लिखा एक जैसा जाता है, सिर्फ बोलने का तरीका अलग होता है, पहली form तो देखे, read है, जो की main word है, लेकिन second form और third form को बोला जाता है, red, मुझे रात को पढ़ना अच्छा नहीं लगता, मुझे अच्छा नहीं लगता, I don't like to read, पढ़ना, at night, रात को, I don't like to read, at night. Next word, सोचना, think, t-h-i-n-k, three forms, think, thought, thought, तुमने उसके बारे में क्या सोचा, what did you think about him, what did you think about him, बैठना, sit, s-i-t, sit, sat, sat, मैं च्छत पर बैठा हुआ हूँ, I am sitting on the terrace, I am sitting on the terrace, खडे होना, stand, s-t-a-n-d, stand, three forms, stand, stood, stood, मैं च्छत पर खडा हूँ, I am standing on the terrace, I am standing on the terrace, next, हसना, laugh, l-a-u-g-h, laugh, three forms, laugh, laughed, laughed, बिना बाग के हसना पागल बने, उननेसेसरी लाफिंग, is madness, उननेसेसरी लाफिंग, is madness, मुस्कुराना, smile, s-m-i-l-e, smile, three forms, smile, smiled, smiled, तुम्हें देखकर सीमा बहुत मुस्कुराती है, तुम्हें देखकर सीमा बहुत मुस्कुराती है, seeing you, सीमा smiles a lot, seeing you, सीमा smiles a lot, सीखना, learn, l-e-a-r-n, learn, तीन forms होती है, learn, learned, learnt, इसकी जो second form होती है, वो learned या learnt, दोनों में बोली जाती है, सीखने से सब कुछ आ जाता है, everything comes from learning, everything comes from learning, सिखाना या पढ़ाना, पिछला वाला क्या था, सीखना, खुज सीखना, यहाँ पर क्या है, सिखाना, teach, t-e-a-c-h, teach, तीन forms होती है, teach, taught, taught, मैं आपको English पढ़ाता हूँ, I teach you English, I teach you English, अत्याचार करना, torture, t-o-r-t-u-r-e, torture, थ्री forms, torture, tortured, tortured, इन लोगों पर अत्याचार मत करो, इन लोगों पर अत्याचार मत करो, don't torture these people, don't torture these people, पीटना, beat, b-e-a-t, beat, इसकी तीन forms होती है, beat, beat, beaten, राजु ने उसे डंडे से पीता, राजु बीट हिम with a stick, डाटना, scald, तीन forms होती है, scald, scalded, scalded, पापा ने मुझे डाटा, पापा scalded मी, जीतना, win, w-i-n, win, तीन forms होती है, win, won, won, भारत कल का मैच जीत गया, भारत कल का मैच जीत गया, इंडिया वन, yesterday's मैच, इंडिया वन, yesterday's मैच, खोना या हारना, इसके लिए word यूज किया जाता है, lose, l-o-s-e, lose, तीन forms होती है, lose, lost, lost, मेरे पैसे कहीं खो गए है, I have lost my money somewhere, वो मैच हार गया, यहां पर हारने का सेंस है, he lost the match, he lost the match, खोलना, open, o-p-e-n, open, तीन forms होती है, open, opened, opened, दर्वाजा खोल दो, हवा आ जाएगी, open the door, the air will come, बंद करना, close, c-l-o-s-e, close, तीन forms, close, closed, closed, दर्वाजा बंद कर दो, close the door, close the door, दर्द होना, pain, p-a-i-n, pain, pained, pained, कल से मेरे हाथ में दर्द हो रहा है, my hand is paining since yesterday, my hand is paining since yesterday, दिल दुखाना या चोट लगना, दोनों के लिए एक word यूज़ किया जाता है, hurt, ह-u-r-t, hurt, इसकी तीनों form सेम होती है, hurt, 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 उसका दिल मत दुखाओ, don't hurt him, don't hurt him, सीडी से गिर कर मुझे चोट लग गई, I got hurt by falling from the stairs, I got hurt by falling from the stairs, धून्दना, search, s-e-a-r-c-h, search, तीन forms होती है, search, searched, searched, मैं सुबह से वो कागर्ष धून रहूं, मैं सुबह से वो कागर्ष धून रहूं, I've been looking for that paper since morning, I've been looking for that paper since morning, श्रे देना, ascribe, A-S-C-R-I-B-E, ascribe, इसका मतब होता है, श्रे देना, दीखें, कोई व्यक्ति आपके लिए inspiration की तरह हो सकता है, उसकी वज़ा से आपने कोई अच्छा काम किया है, तो आप उस व्यक्ति को उस चीज़ का श्रे देते हैं, ascribe की तीन forms होती है, ascribe, ascribed, ascribed, उसने अपनी सफलता का श्रे, अपने माता-पिता को दिया, he ascribed his success to his parents, he ascribed his success to his parents, दोश देना, blame, अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, आप दोश दे रहे हैं, आपके साथ कुछ गलत हुआ है, उसका दोश आप किसी दूसरे को दे रहे हैं, तो इसे कहते हैं, blame, b-l-a-m-e, तीन forms, blame, blamed, blamed, वो हर गलती का दोश मुझे ही देता है, he blames me for every mistake, he blames me for every mistake, आरोप लगाना, allege, a-double-l-e-g-e, allege, इसकी तीन forms होती है, alleged, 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 वकील ने उसके पिता पर आरोप लगाया, वकील ने उसके पिता पर आरोप लगाया, the lawyer alleged his father, the lawyer alleged his father, next, याद करना, learn, l-e-a-r-n, learn का एक मतलब आपने क्या देखा था, सीखना, और यहाँ पर याद करना, तीन forms तो मैंने आपको पहले ही बताई थी, learn, learned, learn this chapter, next word है, याद रखना, अच्छा याद करना और याद रखने में फर्क है, आपको कोई बात याद तो हो जाती है, लेकिन आप उसे याद रखें, इसके लिए यूज किया जाता है, remember, r-e-m-e-m-b-e-r, remember, और इसके तीन forms होती है, remember, remembered, मुझे याद रखना, remember me, remember me, याद दिलाना, याद दिलाना लग už चीज है, remind, r-e-m-i-n-d, remind इसके तीन forms होती है, remind, reminded, reminded, तुम मुझे अजय देवगन की याद दिलाते हो, तुम मुझे अजय दिलाते हो, यू रिमाइंड मी उफ अजय देवगन, You remind me of Ajay Devgan माफी मांगना Apologize A-P-O-L-O-G-I-Z-E Apologize इसकी तीन फ़र्म्स होती है Apologize, Apologized, Apologized मैं उस दिन के लिए माफी मांगता हूँ I apologize for that day I apologize for that day माफ कर देना Forgive F-O-R-G-I-V-E Forgive तीन फ़र्म्स Forgive, Forgive, Forgiven जैसे Give की तीन फ़र्म्स होती है Give, Gave, Given इसके Forgive, Forgave, Forgiven मैंने तुम्हारा फोन नहीं उठाया मुझे माफ कर देना I didn't pick up your phone, Forgive me I didn't pick up your phone, Forgive me सफल होना Succeed S-U-C-C-E-E-D Succeed Succeed, Succeeded, Succeeded ये हैं इसकी तीन फ़र्म्स मुझे अपनी लाइफ में किसी भी कीमत पर सफल होना है I want to succeed in my life at any cost I want to succeed in my life at any cost तोड़ना Break B-R-E-A-K Break तीन फ़र्म्स Break, Broke, Broken ये गमला अमन ने तोड़ा है अमन है ब्रोकन दिस पॉट शादी करना Marry इसकी तीन फ़र्म्स होती है Marry, Married, Married वो अंजली से शादी कर रहा है He is marrying अंजली He is marrying अंजली धमकी देना Threaten T-H-R-E-A-T-E-N Threaten इसकी तीन फ़र्म्स होती है Threaten Threatened Threatened वो मुझे धमकी दे रहा था He was threatening me He was threatening me सुझाओ देना Suggest S-U-G-G-E-S-T Suggest तीन फ़र्म्स होती है Suggest Suggested Suggested उसने मुझे सुझाओ दिया कि मुझे वहां नहीं जाना चाहिए He suggested me that I shouldn't go there He suggested me that I shouldn't go there Kaapna Shiver S-H-I-V-E-R Shiver तीन फ़र्म्स Shiver Shivered Shivered वो थंड से काप रहा था He was shivering with cold He was shivering with cold Thopna Impose I-M-P-O-S-E Impose तीन फ़र्म्स होती है Impose Imposed Imposed Boss ने सारा काम मुझ पर थोप दिया Boss imposed all the work on me Boss imposed all the work on me चाला की से लूट ना Rip off R-I-P-O-F-F Rip off Three forms क्या हो सकती है Rip की तीन फ़र्म Rip, ribbed, ribbed तो rip off Ribbed off Ribbed off Salesman ने मुझे चाला की से लूट लिया Lूट लिया मनला बेवकू बना दिया The salesman Ribbed me off Cleverly The salesman ribbed me off Cleverly गैर कानूनी तरीके से लूट ना जो की गलत है बिल्कुल दिखें चाला की से लूट लिया मतलब वो तो उसकी स्किल्स है लेकिन गैर कानूनी तरीके से लूट लिया जैसे बैंक को लूट लिया जाता है Rob R-O-B-Rob तीन फॉर्म्स होती है Rob, robbed, robbed उस गैंग ने बैंक लूटा That gang robbed the bank That gang robbed the bank पालन पोशन करना Bring up तीन फॉर्म्स Bring up, brought up, brought up हमारे माता-पिता हमारा पालन पोशन करते है Our parents bring us up Next word तुतलाना Lisp L-I-S-P तीन फॉर्म्स होती है Lisp, lisped, lisped वो दोनों तुतलाती है They both lisp They both lisp हकलाना Stammer S-T-A-M-M-E-R Stammer तीन फॉर्म्स होती है Stammer Stammered Stammered कुछ लोग बच्पन से ही हकलाते है Some people stammer since the childhood Some people stammer since the childhood Fuss-fussाना Fuss-fussाना मतलब हलके-लके बोलना किसी के कान में बोल रहा है Whisper W-H-I-S-P-E-R Whisper तीन फॉर्म्स होती है Whisper, whispered, whispered तुम उसके कान में क्या फुस-फुसा रहे हो What are you whispering in his ear? What are you whispering in his ear? बढ़ बढ़ाना Mumble M-U-M-B-L-E Mumble तीन फॉर्म्स होती है Mumble Mumbled Mumbled तुम नींद में क्या बढ़ बढ़ा रहे थे? What were you mumbling in your sleep? What were you mumbling in your sleep? हाफना Gasp तीन फॉर्म्स होती है Gasp Gasped Gasped कुतो ने उसे इतना भगाया कि वो हाफ रहा था The dogs chased him so much यह बहुत पीछा किया उसका That की He was gasping वो हाफ रहा था Pooja करना Worship W-O-R-S-H-I-P Worship Worship की तीन फॉर्म्स होती है Worship Worshipped Worshipped हमें रोज सुबह भगवान शिव की Pooja करनी चाहिए We should worship Lord Shiva Every morning We should worship Lord Shiva Every morning Bारिश होना Rain Rain Wained Wained यह है इसकी तीन फॉर्म्स कल बारिश हो रही थी It was raining yesterday Olay पढ़ना Hail इसकी तीन फॉर्म्स होती है Hail Hailed Hailed Jammu में Olay पढ़ रहे हैं It's Hailing in Jammu Burf पढ़ना Snow S-N-O-W तीन फॉर्म्स होती है Snow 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 आज बर्फ पढ़ जाएगी It will snow today तो आप यह नोटिस करेंगे कि बारिश होना हो चाहे ओले पढ़ना चाहे बर्फ पढ़ना इन तीनों के साथ हमेशा सब्जेक्ट में इट आता है नेक्स्ट वर्ड निचोडना S-Q-U-E-Z-E Squeeze तीन फॉर्म्स होती है Squeeze, squeezed, squeezed उसने निम्भू निचोड दिया है He has squeezed the lemon He has squeezed the lemon नेक्स्ट वर्ड मरोडना W-R-I-N-G Ring तीन फॉर्म्स होती है Ring, rung, rung मैंने उसका हाथ मरोड दिया I rung his hand I rung his hand कुचल देना Overrun O-V-E-R-R-U-N Overrun इसकी तीन फॉर्म्स होती है Overrun, overran, overrun बिल्कुल वैसे ही जैसे Run, run की तीन फॉर्म्स क्या होती है Run, ran, run वैसे ही यह है Overrun, overran, overrun उसने अपनी कार से बिल्ली को कुचल दिया है He has overrun the cat with his car He has overrun the cat with his car Pीसना Pीसने को कहते हैं Grind कर देना आप किसी चीज को Pीस करके Powder बना देते हैं G-R-I-N-D Grind इसकी तीन फॉर्म्स होती है Grind, ground, ground यह interesting है Second और थर्ड फॉर्म आप देख रहे हैं Ground Example देखे सारे मसालों को एक साथ पीस दो Grind all the spices together पिचका देना पिचका देना यहनि कि Crush कर देना C-R-U-S-H Crush तीन फॉर्म्स होती है Crush, Crushed, Crushed उसने सारे टमाटर पिचका दिये He crushed all the tomatoes He crushed all the tomatoes छीकना S-N-E-E-Z-E Sneeze Sneeze, Sneezed, Sneezed यह है इसकी तीन फॉर्म्स थंडा पानी पीकर उसने छीकना शुरू कर दिया After drinking cold water He started sneezing बदला लेना Avenge या revenge दोनों बोल सकते हैं A-V-E-N-G-E Avenge या फिर R-E-V-E-N-G-E Revenge इन दोनों की जो Second और Third forms होती है उनमें ED लग जाता है Avenge, Avenged, Avenged Revenge, Revenged, Revenged मैंने उस बेजती का बदला ले लिया है I have avenged that insult या तह ऐसे बोल ले या फिर I have revenged that insult Next प्रसंसा करना किसी की प्रसंसा करने के लिए किसी की तारीफ करने के लिए आप Appreciate भी कह सकते हैं और Admire भी ये दोनों ही बड़े common word हैं Appreciate की तीन forms होती है Appreciate, Appreciated, Appreciated और Admire की तीन forms होती है Admire, Admired, Admired सब धोनी की कप्तानी की खूब प्रसंसा करते हैं Everyone appreciates धोनी's captaincy या फिर Appreciates की जगह पे Everyone Admires धोनी's captaincy Next word, Farna Farna को tear कहते हैं जैसे आप Paper फार दें Page फार दें, Copy फार दें T-E-A-R, Tear तीन forms होती है Tear, Tor, Torn Kagas, मत फारो Don't tear the paper Don't tear the paper Rona Rona को Weep भी कह सकते हैं Cry भी कह सकते हैं बच्चे थोड़ा चिला के रोते हैं तो वहाँ पर Cry कहना ज़्यादा सही है और किवर आंसू निकल रहे हैं तो Weep W-E-E-P Weep या फिर C-R-Y Cry Weep की तीन forms होती है Weep, Wept, Wept Cry की तीन forms Cry, Cried, Cried अच्छे बच्चे छोटी छोटी बातों में रोया नहीं करते Good kids Don't weep over small things या फिर Good kids Don't cry over small things Next word चीखना चीखने को कहते हैं Scream S-C-R-E-A-M तीन forms होती हैं Scream, Screamed, Screamed तुम दिन भर चीखते रहते हो You keep screaming all day long You keep screaming all day long पहनना W-E-A-R Weep Weep की तीन forms होती हैं Weep, War, Won मुझे black jeans पहनना बहुत पसंद है I love wearing black jeans I love wearing black jeans धन्यवाद देना Thank T-H-A-N-K तीन forms होती हैं Thank, thanked, thanked मैं आपका धन्यवाद देना चाहता हूं I want to thank you छूना Touch T-O-U-C-H तीन forms होती हैं Touch, touched, touched आपने मुझे छूने की हिम्मत कैसे की How dare you touch me पकरना Hold H-O-L-D तीन forms होती हैं Hold, held, held तुम बॉक्स को उस साइड से पकड़ो तुम बॉक्स को उस साइड से पकड़ो You hold the box from that side You hold the box from that side जकरना Clinch C-L-I-N-C-H Clinch तीन forms होती है Clinch, cleansed, cleansed उसने मुझे अपने हातों से जकर लिया था पकरना अलग चीज है जकरना अलग चीज है जकरना मतलब बिलकुल ताकत लगा के किसी को बिलकुल अपने कबजे में कर लेना He had cleansed me with his hands He had cleansed me with his hands लटकना या लटकाना Hang H-A-N-G तीन forms होती है Hang, hung, hung हमें लटकती तारों को नहीं चूना चाहिए We should not touch hanging wires We should not touch hanging wires बाल बनाना कॉम C-O-M-B यहाँ पर B silent होता है सिर्फ बोला जाता है कॉम तीन forms होती है कॉम, कॉम्ड, कॉम्ड मैं तुम्हारे बालों में कंगी कर देता हूँ I कॉम your hair परेशान करना Bother B-O-T-H-E-R Bother तीन forms होती है Bother, Bothered, Bothered मुझे परेशान मत करो Don't bother me गाना Sing S-I-N-G तीन forms होती है Sing, Sang, Sung मुझे गाने गाना बहुत पसंद है I love singing songs I love singing songs नाचना Dance D-A-N-C-E तीन forms है Dance, Danced, Danced मुझे डांस करना बहुत पसंद है I love dancing लगना Seem S-E-E-M Seem इसकी तीन forms होती है Seem, Seemed, Seemed लगता है कि वो सब भूल गया है लगता है कि वो सब भूल गया है It seems ऐसा लगता है That He has forgotten everything वो सब कुछ भूल गया है It seems that he has forgotten everything Dikhanान Show S-H-O-W Show इसकी तीन forms होती है Show, Shored, Shown वो अपना नया pen सब को दिखा रहा है वो अपना नया pen सब को दिखा रहा है He is showing his new pen to everyone He is showing his new pen to everyone Chahana Want W-A-N-T Tीन forms होती है Want, Wanted, Wanted मैं ये नहीं करना चाहता I don't want to do this I don't want to do this मिलना, Meet M-E-E-T Tीन forms होती है Meet Met Met वो मुझसे रोज मिलता है He meets me every day He meets me every day कोशिश करना Try T-R-Y Tीन forms होती है Try Triad Triad मैं अंग्रेजी सीखने की कोशिश कर रहा हूं I am trying to learn English I am trying to learn English शिकायत करना Complain C-O-M-P-L-A-I-N इसकी second और third form में ED लग जाता है तो first form होती है Complain second और third form Complained मैं आपके boss से शिकायत करूंगा I will complain to your boss I will complain to your boss छिप जाना या छिपा देना इसको कहते हैं Hide H-I-D-E ऐसा हो सकता है कि आप खुदी छुप रहे हो तब आप बोले या फिर आप किसी चीज को छुपा रहे हो तब आप बोले Hide की तीन forms होती है Hide, hid, hidden मैंने तुम्हारा pen कहीं छिपा दिया I hid your pen somewhere Next word थूकना Spit S-P-I-T इस वर्ब की जो second और third form होती है वो या तो spit होती है और या फिर spat होती है ये बड़ा interesting है Example लेते हैं यहाँ पर थूकना मना है Spitting is prohibited here या फिर यहाँ पर मत थूको Don't spit here गाली देना Abuse A-B-U-S-E Abuse इसकी तीन forms होती है Abuse Abused Abused गाली देना अच्छी आदत नहीं है Abusing is not a good habit Abusing is not a good habit बांधना Tie T-I-E Tie इसकी तीन forms होती है Tie Tie Tight Tight अपने जूते के फीते बांध दो Tie the laces of your shoes Next बुनना Weave W-E-A-V-E Weave इसकी तीन forms होती है Weave Wove Woven Dinesh कपडे बुनता है Dinesh weaves clothes Dinesh weaves clothes Nahana Bathe B-A-T-H-E Tीन forms होती है B-A-T-H-E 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 मैं नहाने के लिए नदी में जा रहा हूं I am going to the river to bathe I am going to the river to bathe Gila करना Drench D-R-E-N-C-H Drench इसकी तीन forms होती है Drench Drenched Drenched यानि कि second और third form में ED लग जाता है उसने पानी से गले को गीला करने की कोशिश की मान लिजिए उसका गला सूक रहा था तो उसने पानी से गले को गीला करने की कोशिश की He tried to drench his throat उसने कोशिश की गीला करने की अपने गले को with the water सुखाना Dry D-R-Y Dry की तीन forms Dry Dried Dried कपडे को रसी में सुखा दो Dry the cloth on the rope सपना देखना Dream D-R-E-A-M Dream की तीन forms होती है Dream, dreamed, dreamed मैं अमीर बनने के सपने देखता हूं I dream of becoming rich I dream of becoming rich पक्षपात करना Discriminate D-I-S-C-R-I-M-I-N-A-T-E Discriminate इसकी तीन forms होती है Discriminate, Discriminated, Discriminated आप हमारे बीच पक्षपात करते हो You discriminate between us You discriminate between us मरमत करना Repair R-E-P-A-I-R तीन forms होती है Repair, repaired, repaired मेरी बाइक को रिपेर कर दीजिए Repair my bike सजाना Decorate D-E-C-O-R-A-T-E Decorate तीन forms होती है Decorate, Decorated, Decorated कल मुझे अपना घर सजाना है Tomorrow I have to decorate my house खेद व्यक्त करना Regret R-E-G-R-E-T Regret तीन forms होती है Regret, regretted, regretted मैं असुविदा के लिए खेद व्यक्त करता हूं I regret for the inconvenience I regret for the inconvenience संभालना Handle H-A-N-D-L-E Handle तीन forms होती है Handle Handled Handled हमें परिस्तिती के हिसाब से खुद को संभाल लेना चाहिए We should handle ourselves as per the situation We should handle ourselves as per the situation चौकाना Amaze A-M-A-Z-E Amaze तीन forms होती है Amaze Amazed Amazed Rahul की result ने सब को चौका दिया था Rahul's result had amazed everyone Rahul's result had amazed everyone व्यक्त करना Express E-X-P-R-E-S Express इसकी तीन forms होती है Express Express Expressed हमें अपनी परिशानिया माता-पिता के सामने व्यक्त करनी चाहिए We should express our problems to the parents We should express our problems to the parents वर्णन करना Describe D-E-S-C-R-I-B-E Describe Second और third form में D लग जाता है Describe Described Described क्या आप घटना का वर्णन कर सकते हैं? Can you describe the incident? Can you describe the incident? घटित होना Happen H-A-P-P-E-N इसकी तीन forms होती है Happen Happened Happened यह घटना किसी के साथ भी घटित हो सकती है This incident can happen to anyone This incident can happen to anyone Fake na Throw T-H-R-O-W Throw तीन forms होती है Throw Threw Throne आप ball को मेरी तरफ फेंकिये You throw the ball towards me You throw the ball towards me Milana Mix M-I-X इसकी तीन forms होती है Mix Mixed Mixed पानी दूद में आसानी से मिल जाता है The water mixes with milk easily The water mixes with milk easily Pighalna Melt M-E-L-T तीन forms क्या होती है Melt Melted Melted सूरज की गर्मी से समुदर में बर्फ पिखल रही है The ice in the sea is melting due to the heat of the sun बर्फ जमाना Ice I-C-E वैसे तो ice का एक मतलब होता है सिर्फ बर्फ लेकिन ये वर्ब भी है क्रिया भी है इसका मतलब होता है बर्फ जमाना इसकी जो second और third form होती है उसमें डी आ जाता है Ice Iced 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 मैंने पानी को फ्रिज में बर्फ जमाने के लिए रखा है I have kept the water in the fridge to ice I have kept the water मैंने पानी रखा है in the fridge फ्रिज में to ice बर्फ जमाने को बर्बाद कर देना Destroy D E S T R O Y तीन फर्म्स होती है Destroy, Destroyed, Destroyed मेरी एक गलती ने मुझे बर्बाद कर दिया One mistake of mine destroyed me One mistake of mine destroyed me मजे करना Enjoy E N J O Y Enjoy, Enjoyed, Enjoyed मुझे अपनी फैमिली के साथ घूमने में मज़ा आता है I enjoy hanging out with my family I enjoy hanging out with my family सेहमत होना Agree A G R E तीन फर्म्स होती है Agree, Agreed, Agreed क्या आप इतनी कम सैलरी से सेहमत है Do you agree with such a low salary? Do you agree with such a low salary? बड़ा चड़ा कर कहना Exaggerate E X A G G E R A T E Exaggerate पहला वाला जो J है उसके नीचे बिंदू है तो वो J है और दूसरा वाला J है इसकी सेकेंड और थर्ड फर्म में बस D लग जाता है तो तीन फर्म्स हो जाती है Exaggerate Exaggerated Exaggerated इस बात को इतना बढ़ा चड़ा कर मत कहो Don't exaggerate this matter this much Don't exaggerate this matter this much धोना वाश ये तो बहुत ही सिंपल है W A S H Wash की तीन फर्म्स होती है Wash, Washed, Washed हमें अपने हाथों को साबुन से अच्छे से धोना चाहिए We should wash our hands thoroughly with soap We should wash our hands thoroughly with soap साफ करना Clean C L E A N तीन फर्म्स होती है Clean, Cleaned, Cleaned अपने पैरों को साफ करके अंदर आना Clean your feet and come in Clean your feet and come in फैलाना, Spread S P R E A D Spread इसकी तीनों फर्म्स होती है Spread चादर को अच्छे से फैला दो Spread the bed sheet well बिखेरना, Scatter S C A T T E R Scatter इसकी तीन फर्म्स होती है Scatter Scattered Scattered मेरे बेटे ने सारे पैन इधर उधर बिखेर दिये है My son has scattered all the pens here and there उडेलना, Pour P O U R तीन फर्म्स होती है Pour, Poured, Poured सारा कुडा डस्ट बिन में उडेल दो Pour all the garbage in the dust bin Pour all the garbage in the dust bin चलकना या चलकाना जैसे पानी को आप चलका देते हैं या वो चलक जाता है Spill S P I L L इसकी तीन फर्म्स होती है Spill Spilt Spilled पानी को चारों और मत चलकाओ Don't spill the water all around Don't spill the water all around Bूंद बूंद टपकना Trickle T R I C K L E Trickle जैसे पानी या कोई भी लिक्विड बूंद बूंद करके टपकता है उसे ट्रिकल कहते हैं तीन फर्म्स होती है Trickle Trickled Trickled Null से बूंद बूंद पानी टपक रहा है The water is trickling from the tap The water is trickling from the tap चीटे मारना Splash S P L A S H Splash इसकी तीन फर्म्स होती है Splash Splashed Splashed यनि ED लग जाता है Second और Third Form में रास्ते में कार ने मुझ पर गंदे पानी के छीटे मार दिये On the way A car splashed dirty water on me On the way A car splashed dirty water on me जब कभी हम सुबह उठते हैं अपने मूँ पे छीटे मारते हैं पानी के उसे भी splash कहते हैं Next शुरू करना जिसे हम Begin या Start कह सकते हैं Begin की spelling होती है B-E-G-I-N और Start की spelling होती है S-T-A-R-T Begin की तीन forms होती है Begin, Began, Begin और Start की तीन forms होती है Start, Started, Started Match पांच बजे शुरू होगा The match will begin at 5 o'clock या फिर The match will start at 5 o'clock खत्म करना End E-N-D End की तीन forms होती है End Ended Ended मैंने अपना सारा स्कूल का होमवर्क खत्म कर दिया है I have ended all my school homework I have ended all my school homework रहना Live L-I-V-E तीन forms होती है Live Lived Lived मैं देरादून में रहता हूँ I live in देरादून ठेहरना Stay S-T-A-Y तीन forms होती है Stay Stayed Stayed आज रात को हम दिली में ठहने वाले हैं Tonight We are going to stay in Delhi Tonight We are going to stay in Delhi Next word मानना मानना को English में कहा जाता है Consider C-O-N-S-I-D-E-R Consider इसकी second और third form में E-D लग जाता है Considered मैं तुझे अपना भाई मानता हूँ मैं तुझे अपना भाई मानता हूँ I consider you मैं तुझे मानता हूँ My brother अपना भाई दिखाई देना Appear A-Double-P-E-A-R Appear इसकी तीन forms क्या हैं? Appear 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 चांद कब दिखाई देगा? चांद कब दिखाई देगा? When will the moon appear? When will the moon appear? गायब हो जाना Disappear जैसे दिखाई देना के लिए Appear गायब हो जाना के लिए Disappear इसकी तीन forms हैं Disappear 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 तुम तो वहां से एकदम से गायब हो गए तुम तो वहां से एकदम से गायब हो गए यानि Disappear हो गए You just disappeared from there CT मारना Whistle W-H-I-S-T-L-E Whistle तीन forms हैं Whistle Whistled Whistled Watchman रात को जोड से CT मारता है The watchman whistles loudly at night The watchman whistles loudly at night आँख मारना Wink W-I-N-K तीन forms हैं Wink Winked Winked तुम मुझे आँख क्यों मार रहे हो Why are you winking at me Why are you winking at me इशारा करना Gesture G-E-S-T-U-R-E Gesture इसकी तीन forms हैं Gesture Gestured Gestured मैं आपको इशारे में कुछ समझाना चाहता हूं I want to explain something to you in gesture I want to explain something to you in gesture Next Khujli करना Khujli करना को English में कहते हैं Itch I-T-C-H इसकी तीन forms होती हैं Itch Itched Itched That cat is itching on her leg चुटकी काटना चुटकी काटना को Pinch कहते हैं P-I-N-C-H तीन forms होती हैं Pinch Pinched Pinched Shivam ने मुझे बहुत जोर से चुटकी काटी Shivam Pinched me very hard Shivam Pinched me very hard शामिल करना Include I-N-C-L-U-D-E तीन forms हैं Include Included Included साथ में कुछ धनिया भी दे दीजिए यनि कि धनिया को भी न include कर दीजिए ऐसा आप अकसर सबजी वाले को कहते हैं सबजीओं के साथ में धनिया भी दे दो Include some coriander to Include some coriander to Coriander मतलब होता है धनिया पसंद करना Like L-I-K-E Like Liked Liked लगता है वो तनुच को पसंद करती है लगता है Looks like वो तनुच को पसंद करती है She likes तनुच Looks like she likes तनुच प्यार करना यह बहुत पसंद करना Love L-O-V-E Love Loved Loved मैं सबसे ज्यादा प्यार अपनी मा को करता हूं I love my mother the most I love my mother the most उमीद करना Hope H-O-P-E तीन फ़र्म से हैं Hope Hoped Hoped मुझे उमीद है आप मुझे निराश नहीं करोगे I hope You will not disappoint me I hope you will not Disappoint me प्रेणना देना Motivate M-O-T-I-V-A-T-E Motivate की तीन फ़र्म से हैं Motivate Motivated Motivated मेरे टीचर हमेशा मुझे motivate करते हैं My teacher always motivates me My teacher always motivates me सुनिश्चित करना Ensure E-N-S-U-R-E तीन फ़र्म से हैं Ensure Ensured Ensured जैसे हम अक्सर जैनरली ऐसे बोल देते हैं ध्यान रखना हैं कि 9 बजे से पहले पहले आ जाना तो वो ध्यान रखना यानि सुनिश्चित करना Ensure वो Ensure ही है Next word उल्टी करना Vomit V-O-M-I-T तीन फ़र्म से हैं Vomit Vomitted Vomitted मुझे बस में सफर करने पर उल्टी होती है मुझे उल्टी होती है I vomit While traveling in the bus बस में travel करने के दौरान Next तरक्की करना यानि grow करना G-R-O-W तीन फ़र्म से हैं Grow Grewe Grown Rakesh ने company में अपनी साख को बढ़ा लिया है साख को बढ़ा लिया है यानि reputation को बढ़ा लिया है repetition को grow कर दिया है Rakesh has grown his reputation in the company Rakesh has grown his reputation in the company पैसा लगाना Invest I-N-V-E-S-T Invest तीन फ़र्म से हैं Invest Invested Invested मैंने share बजार में पैसा लगाया है I have invested money in share market I have invested money in share market व्यर्थ करना व्यर्थ करना यानि की waste कर देना W-A-S-T-E Waste Waste की तीन फ़र्म से हैं Waste, Wasted, Wasted उसने call करके मेरा समय व्यर्थ कर दिया He wasted my time by calling He wasted my time by calling बचाना Save S-A-V-E Save Saved Saved मैं अपनी salary से थोड़े पैसे बचाता भी हूँ I also save some money from my salary I also save some money from my salary भरना Fill F-I-L-L तीन फ़र्म से हैं Fill Filled Filled Balty में पानी भर दो Please fill the bucket with water Please fill the bucket with water भुक्तान करना यनि पे करना Pay, paid, paid हमें अपने बिल का भुक्तान समय पर कर देना चाहिए We should pay our bills on time We should pay our bills on time प्रेयोक करना Use U-S-E तीन फ़र्म से हैं Used Used आजकल मैं ये शैंपू यूज कर रहा हूँ आजकल मैं ये शैंपू यूज कर रहा हूँ These days I am using this shampoo These days I am using this shampoo पीछा करना Follow F-O-L-L-O-W Follow Followed Followed Nitin कल से मेरा पीछा कर रहा है Nitin has been following me since yesterday Nitin has been following me since yesterday Rokna Stop S-T-O-P तीन फ़र्म से हैं Stop Stopped Stopped उसने मुझे वहां जाने से क्यों रोका Why did he stop me from going there? Why did he stop me from going there? Ijajat देना Allow A-Double-L-O-W Allow तीन फ़र्म से हैं Allow Allowed Allowed पापा मुझे बाहर नहीं जाने देते पापा ड़सन अलाव मी टू गो आउट पापा ड़सन अलाव मी टू गो आउट जोडना Add A-Double-D तीन फ़र्म से हैं Add Added Edit ये पेज भी उन डॉकुमेंट्स के साथ जोड़ दो ये पेज भी उन डॉकुमेंट्स के साथ जोड़ दो Add this page to with those documents Add this page to with those documents घटाना घटाने को कहते हैं या तो सब्ट्रैक्ट या डिड़क्ट Subtract तब कहते हैं जब हम किसी नंबर से किसी दूसरे नंबर को घटाते हैं जैसे example है 100 रुपे में से 30 रुपे घटा दो Subtract 30 रुपीज from 100 रुपीज लेकिन अगर मैं कहूँ आपने मेरी salary से 500 रुपे क्यों घटाए यानि कि क्यों deduct किये वैसे तो Subtract और Deduct दोनों का Use एक दूसरे की जगह पे किया जा सकता है इंटर्चेंजिवल है लेकिन थोड़ा सा Sense के हिसाब से भी बोलना पड़ता है जैसा इंग्लिश नेटिव बोलते हैं Next भाग देना Divide Divide, Divided, Divided अगर 10 को 2 से भाग करेंगे तो कितना आएगा If 10 is divided by 2 What would it be? If 10 is divided by 2 What would it be? गुणा करना, Multiply तीन फॉर्म से हैं Multiply, Multiply, Multiply क्या तुम्हें गुणा करना आता है? Do you know how to multiply? Do you know how to multiply? चुनना चुनना को Choose कहते हैं C-H-O-O-S-E तीन फॉर्म से हैं Choose, Chose, Chosen जो भी शर्ट पसंद है चुन लो Choose whichever shirt you like Choose whichever shirt you like Whichever मतलब जो भी जो कोई भी इंतजार करना Wait W-A-I-T तीन फॉर्म से हैं Wait, Waited, Waited मैं एक घंटे से उसका इंतजार कर रही हूं I have been waiting for him for an hour I have been waiting for him for an hour मरना Die D-I-E तीन फॉर्म से हैं Die, Diet, Diet भूख से हर साल कई लोग मर जाते हैं Many people die every year due to hunger Many people die every year due to hunger भेजना Send S-E-N-D S-E-N-D तीन फॉर्म सेंड, सेंट, सेंट, सेंट कोमल को उसके पास मैंने भीजा था मैंने भीजा था I had sent कोमल को कोमल किसके पास? उसके पास To him I had sent कोमल to him Next पहुँचना Reach या Arrive Reach की spelling होती है R-E-A-C-H Arrive की spelling होती है A-R-R-I-V-E दोनों की थर्ड फॉर्म में आपको सिर्फ E-D लगा देना है Reach Reached Reached Arrive Arrived Arrived Train समय से पहले पहुँच गई The train reached Before time या फिर The train arrived Before time बने रहना यानि किसी चीज में Continue रहना Remain R-E-M-A-I-N इसकी तीन फॉर्म से है Remain Remained Remained Gale Crease पर आखरी Over तक बना रहा यानि कि टिका रहा Gale remained At the crease Till the last Over Pass होना Pass P-A-S-S तीन फॉर्म से है Pass Past Past तुम एक्जाम में Pass हो जाओगे You will pass the exam यहाँ पर एक चीज का आपको ध्यान रखना है You will pass in the exam नहीं Exam में बोला तो में के लिए in नहीं लगाना है Direct बोलना है You will pass the exam ठीक इसी तरह से Fail होना को fail कहते हैं F-A-I-L तीन फॉर्म से होती हैं Fail, Failed, Failed तुम एक्जाम में fail हो जाओगे यहाँ पर भी You will fail the exam जरूरत होना Need तीन फॉर्म से हैं Need, Needed, Needed मुझे पैसों की जरूरत है I need money और अगर इसी सेंटेंस में है की जगा थी कह दूँ मुझे पैसों की जरूरत थी तो ऐसे में Need की जगा क्या जाएगा Needed I needed money फैसला करना Decide D-E-C-I-D-E Decide इसकी तीन फॉर्म से हैं Decide Decided Decided फटा फट फैसला करो की क्या करना है Decide fast As in what to do Decide fast As in what to do यहाँ पर as in का सेंस की का सेंस है Generally Advanced Level English में ही इस तरह से बोला जाता है अगर Basic Level की बात करों तो आप सिर्फ इतना भी कह सकते है Decide fast What to do As in का use आप न करें Next लड़ना Fight F-I-G-H-T तीन फॉर्म से हैं Fought Fought गली में दो लड़के लड़ रहे हैं Two boys are fighting in the street Two boys are fighting in the street बहस करना Argue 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 यह है इसकी तीन फॉर्म से बहस मत करो Don't argue Don't argue पूरा करना Complete C-O-M-P-L-E-T-E Complete तीन फॉर्म से हैं Complete Completed Completed उसने दिन में ही स्कूल का काम पूरा कर दिया था He had completed school work in the date self He had completed school work in the date self Next स्विकार करना Accept A-C-C-E-P-T Accept तीन फॉर्म से हैं Accepted Accepted उसने स्विकार कर लिया है कि चोरी उसने की थी He has accepted उसने स्विकार कर लिया है that कि He had committed the theft और आज का आखरी वर्ड है तैरना Swim S-W-I-M इसकी तीन फॉर्म से हैं Swim Swam Swam वहां तैरने के लिए पैसे देने होते हैं किसे देने होते हैं? हर किसी को देने होते हैं जो भी जाता है उस सब को देने होते हैं ऐसे में रोल आता है One का One has to pay to swim there One has to pay to swim there हालाकि यहां पर मैं everyone भी कह सकता हूँ Everyone has to pay to swim there लेकिन One का use थोड़ा advanced English में किया जाता है उमीद है आज की इस वीडियो से आपने कई नए वर्ड सीखे हैं इससे आपको बोलने में मदद जरूर मिलेगी मैं आपसे request करूँगा कि केवल एक बार नहीं इस वीडियो को जितनी बार आप सुन सकते हैं आप सुनिये तब तक देखिए तब तक सुनिये जब तक एक-एक word आपको याद ना हो जाए मैं तो आपसे ये भी कहूँगा जब आप रात को सोने जाते हैं तो कान में एरफोन लगाईए हलके आवाज में लगाईए और वीडियो को चलने दीजिए इससे क्या होगा बार बार words को आप सुनते रहेंगे तो ये words आपको याद हो जाएंगे उमीद है आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा कम से कम एक WhatsApp या Facebook ग्रूप में और कॉमेंट्स में भी बताईएगा कैसा लगा और मुझे इंतिजार रहेगा उन 500 स्टूडेंट्स का जो अपना होमवर्क फोटो खीच करके WhatsApp करेंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ अब तक के लिए टेक केर गुडबाई